नमस्कार and welcome to the Gyani Gurukul. मैं आदित्य तिवारी। हाल ही में एक साक्षात्कार के दौरान डॉक्टर एस जयशंकर से भारत और रूस के संबंधों के बारे में पूछा गया, जो कि अब बहुत आम हो चुका, हर एक पटल पर यह पूछा जाता है, क्योंकि जहां वैश्विक स्तर पर रूस पर कई प्रतिबंध लगाए गए हैं, वहीं भारत और Russia के रिलेशंस और ही अच्छे होते जा रहे हैं। जहां एक समय महज 10 से 15 बिलियन डॉलर का ही ट्रेड दोनों देश किया करते थे, आज यह ट्रेड करीब 50 बिलियन डॉलर का हो गया और साल के आखिरी आखिरी रूस की एक रिपोर्ट है उसमें बताया गया कि यह पैंसठ बिलियन डॉलर का हो जाएगा। आने वाले 2-3 सालों में कहा जा रहा है कि ये 100 से 125 बिलियन डॉलर हो जाएगा। जहां पश्चिमी ताकतें Russia को एक कोने में ढकेलना चाहती है, वहीं भारत और रूस के संबंध नई ऊंचाइयां छू रहे हैं। इन सभी कारणों से एक वाजिब प्रश्न यह भी उठता है कि कहीं भारत रूस पर ज़्यादा निर्भर तो नहीं हो रहा। पहले हमारे संबंध हथियारों की खरीद और सैन्य संबंधों से ज़्यादा प्रवीण हुए, लेकिन अब व्यापारिक स्तर पर भी हम काफ़ी उन्नति कर रहे। एकमात्र चिंता का विषय यह है कि हमारा Russia के साथ ट्रेड डेफिसिट बहुत ही ज़्यादा है। भारत महज 2 से 3 बिलियन डॉलर का ही एक्सपोर्ट करता है, जबकि इंपोर्ट 40 बिलियन डॉलर से ज़्यादा है और ज़्यादातर इसमें तेल और हीरों का आयात है। भारत की आज विदेश नीति में Chanakya Niti साफ दिखती है। साक्षात्कार के दौरान ही जब डॉक्टर एस जयशंकर बात कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि आप भारत और रूस की भौगोलिक स्थिति को देखिए, यह वाजिब है कि हम दोनों ही मित्र होंगे, पर ऐसा क्यों? इसके लिए हमें चाणक्य के पास जाना पड़ेगा। आचार्य विष्णुगुप्त द्वारा दिया गया एक मंडल सिद्धांत है। इस सिद्धांत का मुख्य बिंदु एक देश का राजा है जिसे वे विजिगीषु कहते हैं। ये एक तरीके के चक्रवर्ती सम्राट के लिए कहा जाता है। इनका लक्ष्य है कि अपनी सीमाओं को सुरक्षित रखना, साथ ही साथ उसका बढ़ोतरी करना। चाणक्य के अनुसार एक देश की भू राजनीति और विदेश नीति उनकी भौगोलिक स्थिति पर बहुत निर्भर करती है। सप्तांग सिद्धांत के अनुसार विजिगीषु के इर्द गिर्द अरि और पर्श निग्रह रहते हैं। अरि का अर्थ होता है दुश्मन और पर्श निग्रह का रहता है एक ऐसा इंसान जो कि आपको लगेगा तो आपका दुश्मन नहीं है, पर यह दुश्मन ही है, मतलब जो पीठ पीछे खंजर घोपे। उदाहरण के तौर पर अगर भारत विजिगीषु है तो पाकिस्तान एक अरि है, मतलब दुश्मन है, और पर्श निग्रह नेपाल के जैसे होते हैं, जहां पर सरकार के बदलते ही चाइना का समर्थन करने वाली सरकारें आ जाती हैं जो भारत पर एक तरीके से खंजर ही घोप रही हैं पीठ पीछे। अगले मंडल में मित्र और अकरांड्य होते हैं। मित्र आपके दोस्त, अकरांड्य जो कि आपके पीठ पीछे वाले दोस्त होते हैं, मतलब आप उतने क्लियरली उनके नज़दीक नहीं होते, पर एक बार जब समय आता है तो वो आपकी मदद ज़रूर करते हैं। अगर हम पश्चिम की ओर जाएं तो आज अफगानिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो भारत का मित्र है। पूर्व में जैसे कि म्यांमार और उत्तर में जाएं तो रूस। अगले मंडल में अरिमित्र और पर्श निग्रह सार होते हैं। अरिमित्र में आपके दुश्मन के साथी आते हैं और पर्श निग्रह सार में आपके पर्श निग्रह के साथी।
अरे मित्र जैसे कि भारत के लिए चाइना हो गया, मतलब पाकिस्तान का मित्र। पौष निग्रह सार में आप उदाहरण के तौर पर बांग्लादेश को ले सकते हैं, जब वहाँ पे सत्ता परिवर्तित हो जाती है, यानी विजिजिशु जो कि भारत है उसके हितों में कार्य ना करने वाली सत्ता आ जाए। अगले भौगोलिक मंडल में मित्र मित्र और अकरंड सार आते हैं। मित्र मित्र आपके जो मित्र हैं उनके मित्र, और अकरंड सार मतलब आपके मित्र के जो दूर के मित्र हैं। आप ये बात को समझिए अच्छे से कि एक विजिजिशु मित्र दुश्मनों के घेरों में घिरा रहता है। आसान भाषा में समझा जाए कि जो मेरा दुश्मन है वह मेरे मित्र का भी दुश्मन है, जो मेरे दुश्मन का मित्र है वह मेरा दुश्मन है। भारत के लिए मित्र मित्र जैसे कि जापान हो गया, जो हमें काफ़ी मदद करता है आर्थिक स्तर पर, वैश्विक राजनीति में भी। साप्ताहिक मंडल में बताए गए कुछ देश माध्यमा का कार्य करते हैं, एक मीडिएटर की तरह रोल प्ले करते हैं, जिसमें विजिजिशु भी आते हैं, जो हमारा शत्रु होता है वो भी एक मीडिएटर का कार्य करता है। और दूसरे कुछ देश होते हैं जो उदासीन होते हैं, मतलब न्यूट्रल रहते हैं, वो ना किसी के पक्ष में रहते ना किसी के विपक्ष में, जैसा कि आज भारत कहता है जब रूस और यूक्रेन का जंग की बात आती है। भारत का उत्तरी पड़ोसी चाइना है। आप चाइना की अगर बाउंड्रीज को देखेंगे तो वो ऊपर मंगोलिया फिर Russia से लगती है। और साप्ताहिक सिद्धांत के अनुसार अगर अरी है हमारा चाइना तो मित्र हो जाएगा Russia. तो भौगोलिक स्थिति के अनुसार जो एस जयशंकर साहब बात कर रहे थे, इस कारण से भारत और Russia एक प्राकृतिक मित्र हैं। इसी क्लैरिटी के साथ आज भारत की विदेश नीति आगे है। हम हमारे इंटरेस्ट को देखते हैं, ऐसा नहीं कि दूसरों के बारे में हम सोचे ज़्यादा। हम वैश्विक मंच पर अहिंसा की बात रखते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हम लोगों की ज़रूरतों को ना देखें, अपने लोगों की ज़रूरतों को ना देखें। Russia भी बहुत अच्छे से इस बात को जानता है। Russia क्योंकि एक जंग में उलझ चुका है तो उसके देश में आर्थिक प्रतिबंधों के कारण चोट पहुँची है, जिसके कारण चाइना को एक ओपन मार्केट मिल गया और चाइना का सारा का सारा सामान आज रूस पहुँच रहा है। रूस भी चाहता है कि भारत के साथ उसके वैश्विक स्तर पर अच्छे संबंध, व्यापारिक संबंध बने, ताकि वह चाइना को कंट्रोल करके रख सके, क्योंकि चाइना के ये प्लान्स हैं कि कुछ सालों बाद हम Russia पर भी अटैक करेंगे और उसको भी कब्जाएंगे। कई मौक़ों पर आपको रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi और भारत की विदेश नीति की तारीफ करते दिख जाएंगे। अभी हाल ही में उनका भी एक वीडियो बहुत वायरल हुआ था जिसमें वे कहते हैं कि भारत किसी के दबाव में नहीं आया। मैं समझ सकता हूं कि भारत के ऊपर कितना दबाव होगा। प्रधानमंत्री Modi जो कि एक वैश्विक नेता हैं, उन्होंने किसी भी दबाव के सामने घुटने नहीं टेके और भारत के पक्ष में जो भी निर्णय रहे उनको लिया। Russia के सामने आज सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि भारत का ढेर सारा रुपए Russia के पास जमा पड़ा और Russia सोच रहा है कि हमें इसका क्या करना है। बीच में भारत ने Russia से जितना भी तेल खरीदा था उसकी पेमेंट उन्होंने रुपए में की थी। आज तो दूसरे भी साधनों का इस्तेमाल किया जा रहा, जैसे चाइनीज़ युआन हो गई, पाउंड, यूरो वगैरह। लेकिन ऐसी परिस्थिति में जब Russia के पास करीब 100 बिलियन से ज़्यादा रुपए भारत के जमा थे, तो भारत ने भी सजेस्ट किया कि आज वैश्विक स्तर में जहां पे मंदी आ गई है, भारत ही है एक शाइनिंग पोजीशन पर। आप भारत में इन्वेस्ट कीजिए, आपको रिटर्न मिलेगा, इसके बाद आपकी इकोनॉमी और बढ़ेगी, जो कि वाजिब भी है।
तो यह सौदा भारत और Russia दोनों के लिए फ़ायदेमंद है। समय समय पर भारत की विदेश नीति के प्रति कई दूसरे सिद्धांत भी रहे हैं, जैसे पंडित नेहरू का दिया गया पंचशील एग्रीमेंट, पंचशील सिद्धांत, आई के गुजराल का गुजराल डॉक्ट्रिन, मेनन साहब का भी एक सिद्धांत है। प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी तो एक सख्त नेता थी, वो तो सीधी अपनी बात रखती थी और देश की बात रखा करती थी। भारत के इतिहास में एक ऐसा जानकार हुआ है जिसने सब तख्त ही पलट कर रख दिए, वे थे हमारे चाणक्य आचार्य विष्णुगुप्त। उनके सिद्धांतों को आखिरकार भारत अपनी विदेश नीति में रख रहा है और जिसके परिणाम हमें साफ दिख रहे हैं। इटली के एक फिलोसोफर हुए थे निकोलस मैकियावेली, जिनको कूटनीति और राजनीति का बड़ा जानकार माना जाता है। उनकी एक किताब है द प्रिंस। अक्सर मैकियावेली को चाणक्य से कंपेयर भी किया जाता है। पंडित नेहरू ने तो यह भी कहा था कि चाणक्य पूर्व के मैकेले, मतलब मैकेवले ऑफ द ईस्ट. हालांकि यह बहुत हास्यास्पद बात है, पता नहीं पंडित जी ने ऐसी बात क्यों कही, क्योंकि मैकेवले जहां मॉडर्न और मिडिवल पीरियड में हुए थे वहां पर चाणक्य के सारे सिद्धांत बहुत पुराने, मतलब एशियंट टाइम से हैं। इस गलती को सुधारा उपिंदर कौर जी ने है। उन्होंने मैकेवले को बुलाया है कि मैकेवले पश्चिम के चाणक्य है, मतलब he is the Chanakya of West. आज वैश्विक स्तर पर रियलिस्टिक फिलॉसफी में सबसे बड़े नामों में से एक चाणक्य हैं। आप बताइए, आप क्या चाहते हैं कि भारत की नीतियों में, विदेश नीतियों में और ज़्यादा हमें चाणक्य की नीतियों का इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं, हमें कुछ और नए सिद्धांत भी देखने चाहिए? कमेंट्स में लिखिएगा। साथ ही साथ ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद।